परिवहन मंत्री बिक्रम सिंह ने आज आईजीएमसी शिमला से चंडीगढ़ PGI के लिए 25 सीटर टेंपो ट्रैवलर को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। टेंपो ट्रैवलर से शिमला से PGI चंडीगढ़ जाने वाले मरीजों के साथ साथ आम लोगों को भी आने जाने की सुविधा उपलब्ध होगी। परिवहन मंत्री ने एचआरटीसी की बीओडी में हुए फैसलों की भी जानकारी दी। विक्रम ठाकुर ने बताया कि बीओडी में अप्रैल 2022 तक सभी पात्र पीस मिल वर्कर को कॉन्ट्रैक्ट पर लाने का निर्णय लिया है। वहीं एचआरटीसी के एक ड्राइवर कंडक्टर को नियमित करने का फैसला किया गया है। उन्होंने बताया कि एचआरटीसी रिटेल आउटलेट से डीजल ले रहा है, जिससे 33 लाख का रोजाना फायदा हो रहा है। कोविड काल में एचआरटीसी को 1000 करोड़ का नुकसान हुआ है। बावजूद इसके एचआरटीसी 90 से ज्यादा घाटे के रूटों पर जनसेवा के लिए बसें चला रहा है। वहीं उन्होंने बताया कि बीते कल ही 15 निवेशकों के साथ 810 करोड़ का एमओयू भी किया गया है।
शिमला IGMC से चंडीगढ़ PGI के लिए टेंपू ट्रैवलर की जो शुरुआत हुई है, उसके लिए सबको मैं बधाई देना चाहता हूँ। और ये जो हमारा टेंपू ट्रैवलर है, ये शिमला IGMC से सुबह साढ़े पाँच बजे चलेगा और ये PGI में नौ बजे पहुँचेगा और ये चंडीगढ़ से शाम को चार बजे वहाँ से टेंपू ट्रैवलर चलेगा और यहाँ पे साढ़े सात बजे पहुँचेगा। और इसमें ऑर्डिनरी फेयर इसका रखा है दो सौ अठानवे रुपये और ये आम जनमानस को इसका लाभ मिलेगा ऐसा मैं मानता हूँ। और बड़े लंबे समय से ये मांग थी कि इस प्रकार की व्यवस्था जो है वो की जाए। एचआरटीसी के अधिकारियों ने एक अच्छा काम किया है, उसके लिए भी मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ। आज हमारी बीओडी थी, उस बीओडी में बहुत बड़ा फैसला एचआरटीसी ने लिया है कि जो तेल हम लेते हैं, डीजल हम लेते हैं, अभी हमने वो जो रिडल है, जो डीजल है वो हमने रिटेल आउटलेट से ले रहे हैं, यानी जो आपके लोकल जो आपका पंप है वहाँ से ले रहे हैं। उसका फ़ायदा ये है कि जो रिटेल आउटलेट्स है उसका और जो हमारा पहले जहाँ जहाँ से डीजल आता था उसमें आज की तारीख में एक बहुत बड़ा फ़र्क है उसके, जिसके कारण से हम डेली एचआरटीसी को 33 लाख रुपए का फ़ायदा हो रहा है रिटेल आउटलेट से डीजल लेने का। और ये एक बहुत बढ़िया फैसला, बड़ी सूझबूझ का फैसला लिया गया है और करोड़ों रुपए जो है वो हर हर महीने जो है एचआरटीसी इसकी बचत करेगी। ये भी एक बड़ा फैसला लिया था और उसका जो नतीजा आया है उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। उसके अलावा हमने पिछली बार जब बैठे थे तो उसमें हमने पीस मील वर्कर्स को रेगुलराइज किया था, लेकिन जिस समय पीस मील वर्कर को रेगुलराइज किया था सारे के सारे पीस मील वर्कर रेगुलर नहीं हुए थे। मैं आपके माध्यम से ये भी बताना चाहता हूँ कि अप्रैल 2022 तक जो पीस मील वर्कर्स एक जो कॉन्ट्रैक्ट पे हमने लेने थे, वो अप्रैल 2022 तक वो सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट पे आ जाएँगे। उसके अलावा मेरा ख्याल एचआरटीसी विभाग पहला विभाग होगा जिसने किथ एंड किन पॉलिसी में 131 कैंडिडेट्स को रिक्रूट किया है। आज की तारीख में फोर्थ क्लास के लिए हमारे पास कोई भी ऐसा किथ एंड किन पॉलिसी में किसी ने अप्लाई नहीं किया हुआ। थर्ड क्लास के होंगे, क्लास थ्री के होंगे। अब हमने उनको ऑप्शन दिया है कि अगर आप क्लास फोर के लिए अपने आप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो हम उनको ऑफर देने के लिए तैयार हैं। पहला विभाग होगा एचआरटीसी डिपार्टमेंट जिसमें किथ एंड किन पॉलिसी के अंतर्गत हमने 131 कैंडिडेट्स जो हैं उनको डिफरेंट कैटेगरीज के लिए रिक्रूट किया है। क्योंकि उद्योग विभाग मेरे पास है तो उसके बारे में भी मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि मेडिकल डिवाइस जो केवल हिंदुस्तान में चार स्टेट्स के अंदर आया है, उसमें से हिमाचल प्रदेश एक ऐसी स्टेट है जिसको मेडिकल डिवाइस मिला है और उस मेडिकल डिवाइस के ऊपर 100 करोड़ रुपए का जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिलेगा। मैं उसमें आप मैं आपको एक जो बधाई देना चाहता हूं कि पिछले कल ही ये जो मेडिकल डिवाइस पार्क है उसमें निवेशकों के साथ 15 निवेशकों के साथ हमारा समझौता हुआ है, एनओसी एमओयू हुआ है और जिसमें 810 करोड़ रुपया जो है वो प्रस्तावित है। इसमें टोटल जो कॉस्ट है इसकी ये 350 करोड़ रुपया इस पे लगेगा। अभी जो हमारे साथ एमओयू साइन हुए हैं उसमें डिस्पोजेबल सिरिंजेस जो हैं, उसके बाद हमारे पास मेडिकल कैथलर हैं, एक्सरे का है, है और ईसीयू वेंटिलेटर हैं, ईसीयू बेड हैं, ब्लड बैंक इक्विपमेंट्स हैं, इनके समझौते हुए हैं। इस प्रकार की चीज़ें अब हिमाचल प्रदेश के अंदर तैयार होनी शुरू होंगी। ये भी एक बहुत ही खुशी की बात है। इस तरीके से लगातार चाहे वो इंडस्ट्री है और चाहे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है, इस इन विभागों के अंदर हम लगातार जो लगातार ऐसे काम कर रहे हैं जिसके कारण से आम जनमानस को भी इसका फ़ायदा होगा, नौजवानों को भी फ़ायदा होगा और और ये जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में जो मेन उपलब्धियां थी उनके बारे में मैंने आपके ध्यान में भी लाया है और जो बीओडी ने जो आज महत्वपूर्ण फैसले लिए हैं उसके बारे में भी मैंने आपको जानकारी दी है।